नमस्ते बच्चों, आज की तासिका में हमने हिंदी के जिन पाठों का अध्ययन किया है, उन सभी पाठों का हम संक्षिप्त में पुनरावर्तन मतलब रिवीजन करेंगे और उसके बाद हमें एक हिंदी की परियोजना बनानी है। इस परियोजना का विषय क्या है और परियोजना को किस प्रकार बनानी है, इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। हमारी पहली तासिका में हमने आओ खेले इस चित्रपाठ का अध्ययन किया था। आओ खेले इस पाठ में एक चित्र दिया गया है और उस पर चार खेलों को चित्रित किया गया है, जैसे लगोरी, गुल्ली डंडा, कबड्डी और क्रिकेट। और यह चार खेल किस प्रकार खेले जाते हैं, इसके बारे में हमने जानकारी ली है। उसके बाद नंदनवन। नंदनवन इस पाठ में हमें एक संदेश दिया गया है, पौधे लगाओ पेड़ बचाओ। बच्चों, हमें पौधों को लगाना है और पौधों को और पेड़ को भी बचाना है, क्योंकि पेड़ पौधे हमारे जीवन में महत्वपूर्ण है। पेड़ों से हमें शीतल छाया मिलती है, पेड़ पौधों से हमें सुंदर मनमोहक फूल मिलते हैं, पेड़ों से हमें सुमधुर फल मिलते हैं जो हमारे आरोग्य के लिए हितकारक होते हैं। सभी सजीवों को जीने के लिए आवश्यक प्राणवायु यह भी हमें पेड़ पौधों से ही मिलता है। इतना ही नहीं तो यह पेड़ पौधे पक्षियों का, जानवरों का सहारा भी होते हैं। तो बच्चों, हमें पेड़ पौधों को बचाना है। उसके बाद मछली ने जल को जीवन कहा है। अभी आप सभी को पता है ही कि जल को जीवन क्यों कहा जाता है, क्योंकि जल के बिना कोई भी सजीव जीवित नहीं रह सकता। केवल मनुष्य ही नहीं तो पशु पक्षियों को, पेड़ पौधों को जीने के लिए जल आवश्यक है। यदि जल नहीं होगा तो कोई भी जीवित नहीं रह पाएगा, इसलिए जल को जीवन कहा गया है। उसके बाद हमने बूंदे इस कविता का अध्ययन किया। जब आकाश से बूंदे धरती पर आती है तो क्या-क्या कमाल करती है, इसका चित्रण इस कविता में किया गया है। जब आकाश से धरती पर यह बूंदे आती है तो वह रिमझिम रिमझिम गाती हुई आती है। यह बूंदे जब खेत, बाग और मैदानों में गिरती है तो खेतों, बागों और मैदानों में हरियाली फैलाती है।
धरती पर गिरकर नालों नदियों से अंत में वह सागर में मिल जाती है। केवल गर्मी से तपते हुए लोगों को ही नहीं तो पेड़ पौधे, पक्षी, जानवरों को भी यह बूंदें शीतलता पहुंचाती है। जब बरसात की बूंदें धरती पर गिरती है तो हमें रास्ते पर बगीचे में मेंढक दिखाई देते हैं, मोर नाचने लगते हैं, पपिया, कोयल गाने लगते हैं। इस प्रकार सबका मन यह बूंदें हर्षाती है। पुरवाई की ओर से चलने वाली हवा पर वह सवार होकर इठलाती है, मुस्काती है। इस प्रकार धरती पर आकर यह बूंदें सबको हर्षाती है। बूंदे इस कविता पर आधारित आपको परीक्षा में इस प्रकार प्रश्न पूछे जाएँगे। कविता की पंक्तियाँ पूर्ण करो। एक, रिमझिम रिमझिम रिक्त स्थान आती बूंदे, धरती रिक्त स्थान जाती बूंदे। इस प्रश्न का उत्तर इस प्रकार लिखना है। रिमझिम रिमझिम गाती बूंदे, धरती पर है आती बूंदे। धरती से नालों नदियों में सागर में मिल जाती बूंदे। बच्चों, हमें कविता की पूरी पंक्तियाँ लिखनी है। प्रश्न दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। प्रश्न, अंत में बूंदे किसमें मिल जाती है? उत्तर, अंत में बूंदे सागर में मिल जाती है। इस प्रकार बच्चों, हमें पूरे वाक्य में उत्तर लिखना है। प्रश्न तीन, आपको दीर्घ उत्तर वाले भी प्रश्न परीक्षा में पूछे जाएँगे। बूंदे क्या क्या करती है? बूंदे रिमझिम रिमझिम करते हुए गाती है। वे खेतों, बागों और मैदानों में हरियाली फैलाती है। बूंदे गर्मी से परेशान लोगों को शीतलता पहुंचाती है। वे पुरवाई के रथ पर चढ़कर इठलाती है। इस प्रकार दीर्घ उत्तर भी आपको लिखने हैं। उसके बाद हमने संज्ञा किसे कहते हैं इसके बारे में जानकारी ली है। व्यक्तियों के, पशुओं के, जानवरों के नाम, रिश्तों के नाम, मन के भावना, मन की भावनाएँ, स्थानों के नाम, इन सभी नामों को व्याकरण की भाषा में संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के कुल पाँच प्रकार हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा। परीक्षा में केवल आपको दो प्रकार पूछे जाएँगे।
एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा से किसी विशेष व्यक्ति, लड़के, महात्मा, पुस्तक, पहाड़, नदी आदि के नामों का बोध होता है, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, मुंबई बड़ा शहर है। मुंबई इस शब्द से सिर्फ एक विशेष शहर का बोध होता है, इसीलिए मुंबई यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। दो, जातिवाचक संज्ञा। परिभाषा, जिस संज्ञा से एक पूरे वर्ग या पूरी जाति का बोध होता है, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, नदी पर्वत से निकलती है। नदी नदी इस शब्द से किसी विशेष नदी का बोध नहीं होता है, तो नदी इस शब्द से पूरे वर्ग या पूरी जाति का बोध होता है, इसीलिए नदी यह जातिवाचक संज्ञा है। योग्य चुनाव। योग्य चुनाव इस पाठ के माध्यम से ईमानदार और परोपकारी व्यक्ति को उसकी ईमानदारी और परोपकारी वृत्ति का अवश्य ही अच्छा फल मिलता है, यह शिक्षा दी गई है। इस पाठ पर आधारित आपको परीक्षा में इस प्रकार प्रश्न पूछे जा सकते हैं। एक, कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। एक, भागते दौड़ते कर्मवीर रिक्त स्थान पहुंचा। इसका उत्तर इस प्रकार लिखना है, भागते दौड़ते कर्मवीर दरबार पहुंचा। आपको पूरा वाक्य लिखना है। सारे रिक्त स्थान कर्मवीर को देखकर हंसने लगे। उत्तर, सारे उम्मीदवार कर्मवीर को देखकर हंसने लगे। प्रश्न दो, दिए गए पर्यायों में से सही उत्तर चुनकर लिखो। एक, मंत्री जगतराम सेवा मुक्त होना चाहते थे क्योंकि अ, वे अस्वस्थ रहते थे, ब, वे गांव जाकर रहना चाहते थे, क, वे बूढ़े हो चुके थे। अभी इसका उत्तर लिखते वक्त हमें प्रश्न में पूछे गए वाक्य और उत्तर में जो वाक्य लिखना है उन दोनों को साथ में लिखना है। जैसे, मंत्री जगतराम सेवा मुक्त होना चाहते थे क्योंकि वे बूढ़े हो चुके थे। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। एक, राजा मंगल सेन कैसा मंत्री चाहते थे? उत्तर, राजा मंगल सेन जगतराम जैसा सेवाभावी, परोपकारी और ईमानदार मंत्री चाहते थे।
इसके बाद हमने कश्मीरा इस पाठ का अध्ययन किया। कश्मीरा इस पाठ में एक जैसे दिखने वाले दो चित्र दिए गए थे, लेकिन उन दोनों चित्रों में दस अंतर थे। उन दस अंतर को खोजकर हमने उसकी सूची बनाई। पहचान हमारी भाग एक। इस पाठ में चित्र और उसके साथ शब्द दिए गए हैं। इन सभी शब्दों से आपकी शब्द संपदा बढ़ाना यही केवल उद्देश्य है और उसके साथ ही अ, आ, ई ई, उ उ इन स्वरों से भी आपको परिचित किया गया है। अभी बच्चों, हमें एक हिंदी की परियोजना बनानी है, मतलब हिंदी का प्रोजेक्ट बनाना है और इस हिंदी की परियोजना को कैसे बनाना है इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। इस प्रकार हमें हमारी परियोजना का मुखपृष्ठ बनाना है। उस मुखपृष्ठ पर हिंदी परियोजना या हिंदी परियोजना कार्य ऐसे लिखना है। आप अपनी कल्पना से आकर्षक रंगों में और सुंदर डिजाइन में और भी आकर्षक मुखपृष्ठ बना सकते हो। उसके बाद आपको नेम पेज बनाना है। उस पर नाम, विषय, कक्षा और परियोजना का नाम लिखना है। नाम, छात्र को अपना नाम लिखना है। विषय, विषय हिंदी, कक्षा पाँचवीं और परियोजना का नाम। हमारी परियोजना का नाम है मेरा प्रिय खेल। मेरा प्रिय खेल इस विषय पर आधारित हमें परियोजना तैयार करनी है। बच्चों, मैदान में खेले जाने वाले खेल हो या घर में खेले जाने वाले खेल, आपका जो प्रिय खेल है उस खेल पर आपको परियोजना बनानी है। अभी इधर आपको कुछ संकेत दिए गए हैं। इन संक, इन संकेतों का आधार लेकर भी आप परियोजना बना सकते हो। खेल का हमारे जीवन में महत्व। खेल का हमारे जीवन में क्या महत्व है? आओ खेले इस पाठ में मैंने बताया था। खेल हमारे जीवन में मनोरंजन का कार्य करते हैं। इतना ही नहीं तो शारीरिक और मानसिक विकास करने में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। खेल हमें तंदुरुस्त बनाते हैं, हमारा मनोबल बढ़ाते हैं। इस प्रकार हम खेल का हमारे जीवन में जो महत्व है उसके बारे में भी लिख सकते हैं। दूसरा संकेत, आपका प्रिय खेल। आपका प्रिय खेल कौन सा है, उस खेल का आपको नाम लिखना है।
अगला संकेत, खेल प्रिय होने के कारण कौन से है? जो खेल आपको प्रिय है, वह खेल प्रिय होने के क्या कारण है? उन कारणों को भी आप लिख सकते हो। उसके बाद खेल के नियम, जो आपका प्रिय खेल है, वह खेल खेलने के कुछ नियम होंगे, कुछ शिष्टाचार होंगे, उन नियमों को भी आप अपनी परियोजना में लिख सकते हो। अगला संकेत, मैदान। परियोजना बनाते समय आप अपने मेरा प्रिय खेल इस विषय के संदर्भ में, संबंध में जो भी आपके पास चित्र है, उस चित्रों को भी चिपका सकते हो, नहीं तो चित्र को बना भी सकते हो। अगर आपका कबड्डी यह प्रिय खेल है तो आप इस प्रकार कबड्डी का मैदान भी बना सकते हो। शतरंज आपका प्रिय खेल है तो आप शतरंज का भी चित्र बना सकते हो। क्रिकेट क्रिकेट आपको अच्छा लगता है तो आप क्रिकेट के संबंध में भी चित्र चिपका सकते हो या बना सकते हो। अगला संकेत है आपका प्रिय खिलाड़ी। जो आपका प्रिय खेल है, वह खेल खेलने वाला आपका प्रिय खिलाड़ी कौन सा है, उसका आप नाम लिख सकते हो। अगर आपके पास उस प्रिय खिलाड़ी की तस्वीर है तो आप उस तस्वीर को भी अपनी परियोजना में चिपका सकते हो, नहीं तो उनका चित्र भी बना सकते हो। अगर आपके पास तस्वीर नहीं है और आप चित्र भी नहीं बनाना चाहते हो तो भी आप अपनी सुंदर हस्ताक्षर में उस खिलाड़ी के बारे में जानकारी लिख सकते हो। तो बच्चों, इस प्रकार आपको मेरा प्रिय खेल इस विषय पर आधारित सुंदर और आकर्षक परियोजना बनानी है। धन्यवाद।